हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम Sukshma Vyayam और Flexiblity के बारे में पढ़ेंगे। सूक्ष्म मतलब होता है बच्चों जो बहुत छोटा होता है। सूक्ष्म योगा हमें बहुत ही छोटे स्तर पर हमें मजबूत बनाता है, हमारी गहराइयों तक जाता है। ये बहुत ही पुराना तरीका है जो कि योगा करने का सबसे आसान तरीका है। स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज में क्या होता है बच्चों, हम अपने शरीर में खिंचाव लाकर हम अपने शरीर की Flexiblity को बढ़ाते हैं, मतलब लचीलेपन को बढ़ाते हैं। तो अब हम पढ़ते हैं इसके बारे में। Sukshma yoga is basically subtle yogic warm ups with gentle stretching and coordinated breathing that results in deep relaxation. सूक्ष्म योगा क्या होता है, एक बहुत ही आधारभूत योगिक वार्म अप है। मतलब कि योगा में जो हम पावर योगा करने के लिए जो तैयार करते हैं अपने शरीर को, और ये हमारे सांसों के साथ कोऑर्डिनेट होता है, हमारी बॉडी में स्ट्रेचिंग लाता है, मतलब खिंचाव लाता है, जिससे कि हमें बहुत ज़्यादा आराम महसूस होता है। This readies you for a more dynamic sequence of asanas and other physical exercise. इससे हम और ज़्यादा मुश्किल आसन करने के लिए तैयार हो जाते हैं और दूसरी बहुत सारी फिज़िकल एक्सरसाइज जो होती हैं, व्यायाम जो होते हैं, हम उनको आराम से कर पाते हैं। तो सूक्ष्म योगा में हमारा जो पूरा शरीर होता है, सिर से लेकर हमारे पैर के अंगूठे तक, वो सब एकदम रिलैक्स हो जाता है और उसमें एक नई ऊर्जा का संचार होता है। तो इस योगा में हमारी एक्सटर्नल और इंटरनल बॉडी पार्ट्स एक बहुत ही गहरे ट्रांसफॉर्मेशन में जाते हैं, मतलब हमारा आंतरिक रूप से और बाहरी रूप से हमारे शरीर बहुत ज़्यादा रिलैक्स महसूस करता है। तो these are scientific exercises that not only make you strong and supple. ये वैज्ञानिक व्यायाम है जिनसे हमारा शरीर मजबूत बनता है, but also help remove impurities from the body. और इसकी हेल्प से हमारा शरीर में से जो गंदगी होती है वो भी बाहर निकलती है और हमारी याददाश्त भी बढ़ती है, हमारा ध्यान केंद्रित होता है अच्छी तरह और हमारी इच्छा शक्ति भी बढ़ती है। तो regular practice of this type of yoga ensures a long healthy life. अगर हम नियमित रूप से इस तरह के योगा को अपने लाइफ में अपनाते हैं तो हमें निश्चित रूप से हम एक अच्छा लंबा स्वस्थ जीवन बिताते हैं। तो सूक्ष्म योगा में भी प्रैक्टिस इंडिपेंडेंटली, सूक्ष्म योगा को हम अलग से भी कर सकते हैं या किसी जब हम बहुत सारे योगा कर रहे होते हैं तो उसका एक हिस्सा बनाकर भी कर सकते हैं। हर एक एज के, हर एक आयु के लोग इसको कर सकते हैं और इससे हमें इस योगा के हम फ़ायदे ले सकते हैं। जिस जो हम हर रोज़ 20 से 30 मिनट अगर इस योगा को करें तो उससे हमें बहुत सारे फ़ायदे हो सकते हैं। तो इसमें हमारी कौन-कौन सी एक्सरसाइज होती है, इसमें हमारी आँखों की, टंग की, जबड़े की, ना, नेक, गर्दन, हाथ, पैर, घुटना और एंकल और हिप्स, सब जॉइंट्स की हम एक्सरसाइज कर लेते हैं। तो बिफोर स्टार्टिंग आसन, कोई भी आसन शुरू करने से पहले हमें अपने जोड़ों को मूवमेंट करना चाहिए ताकि हमारी बॉडी से हमारा शरीर फ्लेक्सिबल हो जाए, लचीला हो जाए और फिट हो जाए आसन करने के लिए। तो हमारी जो मूवमेंट है बॉडी के, हमारे जो जॉइंट्स को मूव करने के तरीके हैं, उनको हम कुछ नाम से बांट सकते हैं। जैसे सबसे पहले स्टैंडिंग पोस्चर कि खड़े होने की जो पोजीशंस होती हैं उनके हिसाब से हम कुछ व्यायाम नापते हैं। जैसे कि मूवमेंट ऑफ आर्म्स, हमारे हाथों का मूवमेंट, हमारे पैरों का मूवमेंट, हम सिटिंग ओवर वर्चुअल चेयर, मतलब हम एक इस पोजीशन में बैठ जाते हैं कि जैसे हम एक इमेजिन की हुई चेयर पर बैठ रहे हैं, और सिट अप्स बार बार पुश अप एंड डाउन करते हैं, और हमारी गर्दन का मूवमेंट होता है हमारी याददाश्त को बढ़ाने के लिए। इस तरह से कुछ स्टैंडिंग पोस्चर होते हैं। इसके बाद कुछ होते हैं सिटिंग पोस्चर जो कि हम बैठ के करते हैं। तो उनमें से कुछ एक्सरसाइज हैं जैसे कि पैरों का मूवमेंट, घुटनों का मूवमेंट, हमारे एंकल्स का मूवमेंट, हमारे बटरफ्लाई मूवमेंट, पैरों का ही एक एक्सरसाइज होती है। हम फिंगर्स ऑफ लैंड्स मूवमेंट, हमारी कलाई का मूवमेंट, एल्बो, कोहनी, ऊपर का आर्म, नीचे का आर्म का मूवमेंट, हमारे शोल्डर्स का मूवमेंट और हमारे गर्दन का मूवमेंट। बैठ कर भी हम ये सब मूवमेंट करके अपनी बॉडी को वार्म अप कर सकते हैं आगे होने वाले और ज़्यादा मुश्किल आसन के लिए। तो बच्चों अब हम पढ़ते हैं Flexiblity के बारे में। Flexiblity मतलब होता है लचीलापन, कि हमारी बॉडी कितने आराम से मूव कर रही है। तो Flexiblity हमारे जो शरीर के जॉइंट्स हैं या जो हमारे मसल्स की लेंथ है, जो उसमें कितना ज़्यादा हम उसको मूवमेंट कर सकते हैं। That cross the joints to induce a bending movement और मोशन, कि हम उसको कितना ज़्यादा मोड़ सकते हैं या उससे कितना ज़्यादा मूवमेंट कर सकते हैं, ये होता है Flexiblity। तो Flexiblity हर एक किसी की अलग-अलग होती है। जैसे कि हमारी मसल्स की लेंथ, कोई किसी मल्टी जॉइंट मसल्स होती हैं कि जो अलग-अलग जॉइंट पर बहुत सारी मसल्स जुड़ी रहती हैं कि उनमें कितना लचीलापन है। हमारे कुछ जॉइंट्स ऐसे होते हैं जो कि कुछ योगिक प्रैक्टिस के थ्रू उनकी Flexiblity बढ़ जाती है। यदि हम उनमें स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करते हैं या Sukshma Vyayam करते हैं तो उससे हमारे उन मसल्स की Flexiblity, लचीलापन बढ़ जाता है। तो quality of life is enhanced by improving and maintaining a good range of motion in the joints. तो हम अपने जीवन की जो क्वालिटी है, हम अब कितना अच्छा जीवन बिता रहे हैं, उसको हम कुछ जॉइंट्स का मूवमेंट करके उसकी क्वालिटी को अच्छा कर सकते हैं, उसको बढ़ा सकते हैं, एक अच्छा जीवन जी सकते हैं। तो overall Flexiblity should be developed with specific joint range of motion, कि हमारे पूरे शरीर की जो लचीलापन है वो हम कुछ अपने जॉइंट्स का मूवमेंट करके या इंडिविजुअल अलग-अलग जॉइंट को हम चेंज करके मूवमेंट करके एक के साथ दूसरा, उससे हम उसको क्वालिटी को बढ़ा सकते हैं, अपने शरीर का लचीलेपन को बढ़ा सकते हैं। तो loss of Flexiblity can be predisposing factor and for physical issues. जैसे कि अगर हमारे शरीर में लचीलापन नहीं होता है या उसकी कमी होती है तो उसके वजह से हमारे बहुत सारे शारीरिक परेशानियाँ शुरू हो जाती हैं, जैसे कि या हमें पेन सिंड्रोम्स, हमें अलग अलग जगहों पर दर्द होने लगता है शरीर में समय से पहले ही। तो योगा अगर हम करते हैं तो उससे हमारे शरीर में जो स्ट्रेचिंग होती है, जो खिंचाव होता है, उससे हमारे शरीर का लचीलापन बढ़ जाता है। तो बच्चों, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो एक पर्सनल Flexiblity, एक व्यक्तिगत लचीलेपन को बनाने के लिए ज़रूरी होती है। जैसे किसी जॉइंट स्ट्रक्चर, जो हड्डियाँ जुड़ती हैं, लिगामेंट्स होते हैं, टेंडॉन्स होते हैं, ये हमारे शरीर के अलग अलग चीज़ें होती हैं जिनको कि हम अपनी योगिक एक्सरसाइज से मूवमेंट करके इनको फ्लेक्सिबल बना सकते हैं। और कुछ Flexiblity होती है, Flexiblity मतलब जो लचीलापन होता है वो हमारे शरीर में स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज को करने से आता है। स्ट्रेचिंग जो होती है वो किसी भी मसल्स को एकदम तैयार कर देती है और हमारी बॉडी टेम्परेचर को बढ़ा देती है। अगर हम इस इफ़ेक्टिव स्ट्रेचिंग करें, मतलब असरदार जो खिंचाव रहता है, उसमें क्या होता है, हमारी बॉडी पर, हमारे शरीर पर एक फोर्स लगता है जो कि हमें दर्द महसूस होने नहीं देता है और इससे हम आ, कम से कम 10 सेकंड के लिए हम उस स्ट्रेचिंग पोजीशन में रहते हैं तो हमारा दर्द हट जाता है। तो if held to long, यदि हम इसे ज़्यादा देर तक के लिए करें तो हमारी मसल्स जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा लूज़ और खिंचावदार हो जाती हैं। तो increasing the range of motion, हम अपने आ, जो हमारा मूवमेंट है हमारे जॉइंट्स का, हमारी मसल्स का, उनको बढ़ा करके हम एक अच्छा पोस्चर बना सकते हैं अपनी बॉडी का और हम एक हर एक रोज़ इस तरह की एक्टिविटी करके अपनी लाइफ को और ज़्यादा लंबा बना सकते हैं, मतलब एक हेल्दी लाइफ जी सकते हैं। तो स्ट्रेचिंग मतलब खिंचाव और लचीलापन, ये दोनों एक दूसरे से जुड़ी हुई चीज़ें हैं। स्ट्रेचिंग करने से हमारे शरीर में लचीलापन बढ़ता है। रेजिंग our hands, अपने हाथ ऊपर उठाकर अपने कंधों को सर्कुलर मोशन में घुमाकर आगे पीछे हम अपने शरीर की Flexiblity को बढ़ा सकते हैं। तो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि हम कुछ बेसिक एक्टिविटीज़ करें हर रोज़, जैसे कि वॉकिंग है, मुड़ना है अपने शरीर का झुका, और स्क्वेटिंग है, रनिंग है। ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अगर हम अपनी लाइफ में अपना लेंगे तो हमारे शरीर में Flexiblity, लचीलापन बना रहेगा। तो अब हम Sukshma Vyayam और आसन में डिफरेंस समझते हैं। तो Sukshma Vyayam क्या होता है बच्चों? ये वो एक्टिविटीज़ होती हैं, वो कार्यकलाप होते हैं जिनसे कि हमारी बॉडी की लचीलापन बढ़ जाता है और हमारी बॉडी आसन करने के लिए तैयार हो जाती है। Sukshma Vyayam हमारे शरीर के एक पार्ट को धीरे से मूवमेंट करना और उसको कॉन्स्टेंटली लगा उसी पोजीशन में खड़े रहना या बैठे रहना होता है। और जबकि आसन में क्या होता है, आसन हमारे बॉडी का वो पोस्चर होता है जिसमें एक लंबे समय तक हमें एक पोजीशन में बैठा रहना होता है। तो बच्चों ये डिफरेंस है Sukshma Vyayam और आसन में। तो अब बच्चों हमने क्या सीखा इस लेसन में कि Flexiblity मतलब लचीलेपन से क्या होता है, हमारे जो मस मसल्स होते हैं और जॉइंट्स होते हैं उनमें उनका मूवमेंट अच्छी तरह से होता है और हमारी जो जॉइंट्स, हमारी जो बोन्स का जो मोटर फीचर है मतलब जो मूवमेंट करने की जो कैपेबिलिटीज़ होती हैं वो बढ़ जाती हैं और इससे हमें कोई भी चोट लगने का और दर्द होने का खतरा कम हो जाता है और इससे हमारी बॉडी का ओवरऑल संतुलन बहुत अच्छा बना रहता है। तो बच्चों हमने इस कहानी से क्या शिक्षा ली कि अगर हम रोज़ाना Sukshma Vyayam की प्रैक्टिस करें, उसकी आदत बनाएं, तो ये बहुत हमारे शरीर, पूरे शरीर को बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी से हम रिलैक्स कर सकते हैं, हमारा माइंड को रिलैक्स कर सकते हैं। इसमें हमें सिर्फ 20 से 30 मिनट रेगुलर प्रैक्टिस करनी होती है। और सूक्ष्म, सूक्ष्म आसन हम खड़ी हुई स्थिति में भी कर सकते हैं, अपने कंधों को मूव करके, अपने हाथों को, कमर को हिलाकर। इससे हमारे बहुत सारे बॉडी के जो पार्ट्स होते हैं उनमें मूवमेंट होता है। तो इस तरह से बच्चों हम अलग-अलग आसन्स को करके, व्यायाम को करके अपने, अ, शरीर को एक स्वस्थ शरीर बना सकते हैं और अपने जीवन को एक बेहतर जीवन जी सकते हैं। तो ये था बच्चों योगा के बारे में। I hope आपको अच्छे से समझ आया होगा। Thank you.